हेलो दोस्तों, mk Alert के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आप सभी का फिर से स्वागत है। तो इस बार join Indian army government of India की तरफ से भर्ती की अपडेट आई है एंड इस भर्ती के लिए कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, किस राज्य वाले अप्लाई कर पाएंगे एंड कौन-कौन अप्लाई कैसे करना है, वो आपको सारी जानकारी आपको इस वीडियो में पता चल जाएगी। आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। वहीं अगर आप चैनल में नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि Latest Jobs की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँचती रहे। एंड इस बार की भर्ती की अपडेट के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं या Latest Jobs के लिए भी देखना चाहते हैं तो सिंपली गूगल में सर्च करिए W W W dot nowalert dot in. आप जैसे ही इसको सर्च करेंगे आप मेरी ऑफिशियल वेबसाइट में आ जाएंगे, जहां से आप इस जॉब पोस्ट के लिए एंड लेटेस्ट जॉब पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकेंगे। तो इस बार की जो भर्ती की अपडेट निकल के आई है वो इंडियन आर्मी की तरफ से निकल के आई है एंड यहाँ पे Soldier Clerk, soldier technical and यहाँ पे Sepoy Pharma के लिए भर्ती की अपडेट निकल के आ रखी है। तो टोटल वैकेंसीज यहाँ पे बहुत सारी होने वाली है एंड यहाँ पे जो एप्लीकेशन मोड होगा आपको ऑनलाइन आवेदन करने होंगे, जिसके स्टार्टिंग डेट होगी 14 मई 2021 से लेकर के एंड जो लास्ट डेट होने वाली है वो होगी 27 जून की। तो अगर आपको भी अप्लाई करना है तो यहाँ पे आपका सिंपली 12वीं पास मांगा गया है। उससे पहले मैं आपको नोटिफिकेशन ही खोल के दिखा देता हूँ, जहाँ पे आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन पढ़ भी सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Indian army recruitment office R Q headquarter Jaipur. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं राजस्थान के लिए भर्ती की अपडेट निकल के आई है, जो कि भर्ती होंगी दो ग्यारह जुलाई से लेकर के 2 अगस्त के बीच में। तो यहाँ पे अगर आप पूरी जानकारी देखना चाहते हैं या नोटिफिकेशन भी खोलना चाहते हैं तो सिंपली आप गूगल में सर्च करिएगा W W W dot nowalert dot in. अब हम लोग बात करते हैं इस जॉब पोस्ट के बारे में। तो यहाँ पे Soldier Clerk एंड यहाँ पे सोल्जर स्टोर कीपर टेक्निकल के लिए भर्ती है, यहाँ पे सोल्जर टेक्निकल के लिए, एएमसी के लिए या वेटनरी के लिए भर्ती निकल के आ रखी है। और जो आखिरी पोस्ट होगी वो होगी सिपाही डी फार्मा के लिए। तो अगर आप भी यहाँ पे एज लिमिट देखना चाहते हैं, जो भी क्लर्क के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो 17 से 23 साल मांगी गई है एंड टेक्निकल के लिए भी। बाकी अगर सिपाही डी फार्मा के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो 19 साल से लेकर के 25 साल वाले आवेदन कर सकेंगे। अगर आपकी एज भी 1 अक्टूबर 1998 से लेकर के 1 अप्रैल 2004 के बीच में है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप इसी दिन भी पैदा हुए थे, मान लीजिए आप 1 अक्टूबर में पैदा हुए थे, जो कि अगर आप 1 अप्रैल को हुए थे, अगर आप इन दोनों में से किसी डेट में हुए तो भी आप अप्लाई कर सकेंगे। तो यहाँ पे हाइट भी आपको देखने को मिल जाएगी एंड यहाँ पे आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी देखने को मिल जाएगा, जो कि है 12वीं पास होने चाहिए with 60% marks and minimum 50% आपके हर एक सब्जेक्ट में होने चाहिए। तो अगर आप टेक्निकल के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपके 12वीं पास मांगी गई है, साइंस सब्जेक्ट आपके पास होना चाहिए एंड यहाँ पे physics, chemistry, bio and English subject में आपके 50% से ऊपर होने चाहिए और हर एक सब्जेक्ट में आपके 40% से भी ऊपर चाहिए होगा। वहीं अगर आप सिपाही डी फार्मा के लिए अप्लाई करने वाले हैं तो यहाँ पे 12वीं पास मांगा गया है एंड डी फार्मा में आपके क्वालिफिकेशन होनी चाहिए विद पचपन पचपन परसेंट के मार्क्स के साथ। अगर आपको अप्लाई करना है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हाइट जो होगी यहाँ पे 162 सेंटीमीटर होगी एंड यहाँ पे चेस्ट होगी 77 की। एंड अगर आपको अप्लाई करना है तो यहाँ पे आपको बेसिक यहाँ पे फिजिकल टेस्ट देना होगा जिसमें 1.6 किलोमीटर की रनिंग होगी एंड उसके बाद आपका बीम जिसको हम लोग पुलअप भी बोलते हैं एंड यहाँ पे आपका गड्ढा कूद भी होगा एंड यहाँ पे जिगजैग बैलेंस के बेसिस में आपका फिजिकल होने वाला है। उसके बाद आपका मेडिकल होगा एंड उसके बाद आपका रिटन एग्जाम होगा। तो उसके बाद आपका मेरिट लिस्ट लगेगा जिसमें आपको सिलेक्शन के कैंडिडेट्स के नाम मिल जाएंगे। तो अगर आपको सिंपली अगर अप्लाई करना है तो सिंपली आप join Indian army dot nic dot in लिख सकते हैं या फिर आपको इसी जॉब की वेबसाइट भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो आप Apply Link में जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये वाला पेज खुल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जे ओ जे सी ओ एन ओ आर, अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक नेक्स्ट पेज खुल जाएगा जहाँ पे आप अप्लाई भी कर सकते हैं इस जॉब पोस्ट के लिए। अगर आप पुराने यूज़र हो जो कि पुराने पंजीकरण अगर आपने पहले से कर रखा था तो आप यहाँ पे ईमेल आईडी और पासवर्ड डालिए। अगर आप भूल चुके हो तो यहाँ से आप दोबारा से पासवर्ड बना सकते हो या फिर यूज़र नेम देख सकते हो। वहीं अगर आप लॉगिन करके अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप न्यू यूज़र हो तो यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन का आपको फॉर्म करने के लिए भी आवेदन मिल जाएगा, तो यहाँ से आप रजिस्टर कर सकते हो। बाकी अगर आपने हमारी रजिस्ट्रेशन वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप उसको भी जाके देख सकते हैं कि कैसे आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आप गूगल में जाके मेरी यूट्यूब चैनल में जाके आप सर्च भी कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं हम दोस्तों अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.